You think you can wake up one day and decide who you want to be? It doesn't work like that. Well, maybe it does for folks like you.
Hello cinephiles, तो Falcon and the Winter Soldier का सेकंड एपिसोड आ गया है और मुझे पता है कि इस शो के रिलीज़ होने से पहले ही ये कंफर्म कर दिया था कि इस शो में रेसिज्म की बात होगी, पर डिज्नी की किड्स फ्रेंडली कंटेंट की हिस्ट्री देखकर मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो शो को इतना ओपन दिखाएंगे। But I think TV shows के साथ MCU अपने साथ लगे सभी स्टीरियोटाइप्स को तोड़कर हमें बहुत कुछ नया दिखाने वाला है। तो वाइट वुल्फ से लेकर पावर ब्रोकर्स के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड स्टार्ट होता है जॉन वॉकर, उसके दोस्त और उसकी गर्लफ्रेंड के साथ, जहां एक्चुअली हमें जॉन भी एक नॉर्मल सोल्जर की तरह ही लग रहा है, जिसके दोस्त हैं, उसका बिहेवियर भी नॉर्मल है, मतलब कि अभी तक उसे देखकर ऐसा नहीं लग रहा है कि वो विलन भी हो सकता है। पर इसके बारे में मैं डिटेल में आगे बात करूंगा। पर फिलहाल हम बात करते हैं जॉन की गर्लफ्रेंड की। तो शो में तो हमें कहीं इसका नाम बताया नहीं गया है, या फिर शायद मैंने ही मिस कर दिया हो तो पता नहीं, पर कॉमिक्स में जॉन की गर्लफ्रेंड का नाम कैली वराइस था, जो कि एक शील्ड एजेंट की तरह भी काम कर चुकी है। तो हो सकता है कि MCU में भी हमें ऐसा ही कुछ दिखाया जाए। इसके बाद एक और पब्लिक इवेंट आता है, जहां फिर से जॉन को एज कैप्टन अमेरिका पब्लिक के सामने लाया जाता है। यहाँ आंसर्स देते हुए जॉन एक बात कहता है कि वो कभी कैप्टन अमेरिका से नहीं मिला, पर फिर भी उसने कैप्टन को हमेशा अपने बड़े भाई जैसा माना है। देखो जॉन भाई, बुरा मत मानना, पर अगर कैप्टन अभी यहाँ होते तो ये बात पक्की थी कि वो तुम्हें तो शील्ड नहीं लेने देते। यहाँ एक बात और नोटिस करने वाली है कि जॉन ब्रूस बैनर का नाम लेकर ये कहता है कि उसके पास कोई सुपर स्ट्रेंथ नहीं है। इस पॉइंट को अभी ध्यान रखना, मैं पावर ब्रोकर के बारे में बताते हुए इस पर और बात करूंगा। जिसके बाद Falcon और winter soldier प्रोबेबली पहली बार मिल रहे हैं एंड गेम के बाद, और बकी ऑब्वियसली सैम से डिसअपॉइंटेड है कि आखिर उसने शील्ड अपने पास क्यों नहीं रखी। जिसके जवाब में सैम वही बात बताता है जो मैंने आपको एपिसोड वन के ब्रेकडाउन में भी बताई थी कि सैम को अभी नहीं लगता कि वो कैप्टन अमेरिका या दूसरे शब्दों में स्टीव रॉजर्स को रिप्लेस कर सकता है। जिसके बाद सैम बकी को फ्लैग स्मैशर और द बिग थ्री के बारे में भी बताता है, और इसी बिग थ्री को टर्म को आगे एपिसोड में हम जॉन के मुंह से भी सुनते हैं। तो I think ये टर्म वांडा के मैजिकल पावर्स को देखने के बाद MCU की जनरल पब्लिक में फेमस हो गई है। इसके बाद सैम और बकी उस जगह पर पहुंचते हैं जहां फ्लैग स्मैशर कुछ मेडिसिन चुराने आए होते हैं, और यहाँ हमें बकी की फ्यूचर को लेकर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट मिलता है। तो जब बकी छुप छुप कर जा रहा होता है तो सैम कहता है कि थोड़ा टाइम वकांडा में बिताने से तुम भी वाइट पैंथर बन चुके हो, जिस पर बकी कहता है इट्स वाइट वुल्फ एक्चुअली। तो बकी के लिए ये टर्म हम ब्लैक पैंथर के पोस्ट क्रेडिट सीन में भी सुन चुके हैं, और बार बार मार्वल का ये टीज करना कहीं ना कहीं हिंट देता है कि शायद बकी को भी अब वाइट वुल्फ के नाम से ही बुलाया जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली वकांडा में इलाज होने के बाद वो अब winter soldier नहीं रहा है, तो कोई ना कोई नई टर्म तो बकी को दी ही जाएगी।
इसके बाद सैम और बकी का सामना होता है फ्लैग स्मैशर से, जहाँ वो बुरी तरह पिटते हैं और इसी बीच वहाँ जॉन और उसका दोस्त हॉस्किन भी आ जाता है। लेकिन ये सब मिलकर भी फ्लैग स्मैशर को नहीं हरा पाते हैं और फ्लैग स्मैशर वहाँ से भागने में कामयाब हो जाते हैं। पर यहाँ इन्हें ये ज़रूर पता चलता है कि फ्लैग स्मैशर के मेंबर कोई आम इंसान नहीं है, बल्कि इनके पास भी सुपर सीरम की पावर्स हैं। जिसके बाद हमें Captain America the First Avenger का एक ईस्टर एग भी मिलता है, जब जॉन अपना कंपैरिजन स्टीव रॉजर से कर रहा होता है, जिस पर बकी जॉन से पूछता है कि क्या तुम कभी किसी ग्रेनेड के ऊपर चढ़े हो। ये रेफरेंस था इस सीन का, जहाँ स्टीव का टेस्ट लेने के लिए एक फेक ग्रेनेड फेंका जाता है और स्टीव बिना रुके सबको बचाने के लिए उस ग्रेनेड पर चढ़ जाता है। फिर इसके बाद सैम, बकी, हॉस्किन और जॉन मिलकर फ्लैग स्मैशर के बारे में डिस्कस करते हैं, जहां वो फ्लैग स्मैशर के मोटिव की बात करते हैं, जिसमें मोस्टली वो लोग यही बात करते हैं जो मैं आपको फर्स्ट एपिसोड के ब्रेकडाउन में बता चुका हूँ, जैसे ब्लिप के बाद सब कुछ मैनेज करना कितना मुश्किल है वगैरह वगैरह। इसके बाद हॉस्किन बताता है कि उसका सुपर हीरो नेम है बैटल स्टार और ये कैरेक्टर भी लिया गया है कॉमिक से, जहां पर यूएस एजेंट के साथ बैटल स्टार भी कुछ टाइम के लिए एवेंजर्स टीम का पार्ट रह चुका है। बैटल स्टार और यूएस एजेंट की पावर्स के बारे में हम आगे थोड़ी देर में और बात करेंगे। इसके बाद इस एपिसोड का अभी तक का सबसे इंटेंस और kind of heart breaking scene आता है, जहां हमें रेसिज्म के बारे में बताया जाता है। तो बकी सैम को लेकर जाता है यूएस के बाल्टीमोर शहर में, जहां आइसाया ब्रैडली नाम का एक एक्स यूएस सुपर सोल्जर रहता है, बिल्कुल स्टीव और बकी की तरह। पर डिफरेंस ये है कि जहां स्टीव को इतने सालों तक और आज भी एक नेशनल हीरो की तरह देखा गया, आइसाया के साथ उसकी कलर और एथनिसिटी की वजह से भेदभाव हुआ, इतना कि उसे कोई स्पेशल रिस्पेक्ट देने की जगह यूएस गवर्नमेंट ने उसे 30 साल तक जेल में बंद रखा और इस चीज़ के बारे में स्टीव को कभी पता भी नहीं चला। तो आइसाया का कैरेक्टर भी हमें मिलता है कॉमिक्स में, जहां उसे ब्लैक कैप्टन अमेरिका के नाम से भी जाना जाता है और शो की तरह ही वहां भी उसे जेल में कई सालों तक रहना पड़ता है। पर यहाँ देखने वाली बात यह है कि स्टीव के सुपर सोल्जर बनने के बाद भी यूएस गवर्नमेंट ने अपने सुपर सोल्जर एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू रखा और हो सकता है कि आइसाया की तरह ही कई और सुपर सोल्जर भी अभी मौजूद हो सकते हैं। खैर, आइसाया यहाँ उनके साथ आने से मना कर देता है और सैम और बकी के बाहर आते ही हमें रेसिज्म का एक और एग्जाम्पल दिखता है, जहाँ पुलिस वाले सैम को पहचान नहीं पाते हैं और ऑलमोस्ट उसे बिना किसी बात के अरेस्ट करने ही वाले होते हैं। रीज़न, उसकी कलर और एथनिसिटी। लेकिन एंड में सैम की जगह बकी अरेस्ट हो जाता है और उसके बाद बकी को थेरेपी के लिए ले जाया जाता है, जहां बकी के साथ साथ सैम को भी थेरेपी दी जाती है। यहाँ पर मैं तारीफ़ करना चाहूँगा मार्वल स्टूडियोज़ की, क्योंकि अभी जस्ट दो ही एपिसोड हुए हैं और आप नोटिस कर सकते हो कि हमें ट्रेलर और टीजर्स में दिखाए गए ऑलमोस्ट सभी सीन्स ऑलरेडी दिख चुके हैं, यानी कि हमें कोई आइडिया भी नहीं दिया जा रहा है कि फाइनल एपिसोड्स में क्या होगा। खैर, इसी बीच जॉन बकी की बेल करा देता है और अब हमें असली यूएस एजेंट दिखता है, क्योंकि जब सैम और बकी जॉन के साथ काम करने के लिए मना कर देते हैं तब जॉन उन्हें धमकाते हुए कहता है कि अब वो उनके रास्ते में वापस ना आए। और इस सीन से मुझे याद आता है Captain America the First Avenger का वो सीन, जहां डॉक्टर अर्सकाइन ने बताते हैं कि क्यों उन्होंने एक हट्टे कट्टे एथलीट की जगह एक कमज़ोर स्टीव को सुपर सीरम दिया।
उनका कहना था कि उन्हें सीरम एक अच्छे इंसान को देना है, ना कि एक परफेक्ट सोल्जर को, ताकि ये पावर्स किसी करप्ट इंसान के पास ना चला जाए या ऑलरेडी पावरफुल इंसान को करप्ट ना बना दे। और यही चीज़ हमें देखने को मिल रही है जॉन से, जो स्टार्टिंग में हमें एक नॉर्मल और एक्चुअली एक डिसेंट सोल्जर की तरह ही दिख रहा था, लेकिन जैसे जैसे वो अपनी पावर्स और अथॉरिटीज़ को और यूज़ करता जा रहा है, वैसे वैसे ही उसका माइंड और करप्ट होता जा रहा है। बट मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि इस शो का मेन विलन यूएस एजेंट बिल्कुल भी नहीं है, और इस बात का हिंट मिलता है अपने नेक्स्ट सीन में, जहाँ फ्लैग स्मैशर स्लोवाकिया गए होते हैं लूट के लिए, लेकिन यही पावर ब्रोकर उन्हें रोकने आ जाते हैं। तो हमें भले ही यहाँ पर पावर ब्रोकर के बारे में कुछ ना बताया गया हो, पर कॉमिक्स से हम जान सकते हैं कि ये ग्रुप क्या है और क्या करता है। तो पावर ब्रोकर एक कॉरपोरेशन है जिसे कर्टिस जैक्सन नाम के एक आदमी ने बनाया था। इस ग्रुप का काम होता है लोगों की बॉडी में सुपर सोल्जर सीरम डालना, जिसके बदले ये ज़िंदगी भर उनकी इनकम का सत्तर परसेंट लेते हैं। तो ये सत्तर परसेंट हिस्से की बात का तो पता नहीं, पर मुझे लगता है कि सुपर सोल्जर सीरम वाली स्टोरी हमें शो में भी दिखाई जाएगी। इस ग्रुप से रिलेटेड एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यूएस एजेंट और उसके दोस्त बैटल स्टार को भी सुपर सीरम इसी कॉरपोरेशन ने दिया है। जी हाँ, आपने सही सुना। तो स्टार्टिंग में जहाँ जॉन ने ये कहा था कि उसके पास बैनर की तरह कोई सुपर पावर्स नहीं है, तो उसने यहाँ आधा झूठ कहा था। ऑब्वियसली उसके पास ब्रूस बैनर जैसी पावर्स तो नहीं है, बट वो एक नॉर्मल ह्यूमन भी नहीं है, क्योंकि उसके पास भी सुपर सीरम की पावर्स है। साथ ही ये भी हो सकता है कि फ्लैग स्मैशर के मेंबर्स को भी उनकी पावर्स पावर ब्रोकर्स ने ही दिलाई हो, पर अब किसी वजह से उनके बीच अनबन हो गई हो। इसके बाद फाइनल सीन में बकी और सैम डिसाइड करते हैं जीमो से मिलने के लिए, जो सिविल वॉर के बाद से ही जेल में बंद है, और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। ये एपिसोड फर्स्ट एपिसोड के जितना हैपनिंग तो नहीं था, पर यहाँ भी हमें काफ़ी सारे ईस्टर एग्स और डिटेल्स मिली। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करना, comment करना, और अगर आपको कुछ नया जानने को मिला हो तो अपने दोस्तों के साथ भी share ज़रूर करना। साथ ही चैनल पर नए हो तो subscribe करके बेल आइकन भी दबा देना। So thank you for watching Cinephiles, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।